Breaking the Code, ये नाम है हमारे कार्यक्रम का। इस कार्यक्रम का एक ही उद्देश्य है, परमेश्वर के निकट आना। गलतफहमियों को हटाइए और सच्चाई को अपनाइए। इस कार्यक्रम में हम बात करेंगे क्रिएशन की, हम बात करेंगे नोआ के फ्लड की और बहुत सारी ऐसी बातें जो आपको परमेश्वर के पास लेके आएंगी और आपको बताएंगी कि वो कितने महान हैं। तो देखिएगा हमारा ये कार्यक्रम, क्योंकि हमें आशीष मिला है और हम आशा करते हैं कि आपको भी आशीष मिले। नमस्कार भाइयों और बहनों, आपका स्वागत है हमारे इस नए कार्यक्रम में जिसका नाम है Breaking the Code. आज के हमारे चर्चा का विषय है बाइबल, परमेश्वर का वचन। हम बाइबल रोज़ पढ़ते हैं, बाइबल को एक विश्वसनीय किताब मानते हैं, लेकिन कुछ बातें हैं जो हम हमारे जहन में रह जाती हैं, कुछ सवाल जो हम ढूंढते हैं। तो आज हम कुछ ऐसे सवालों का जवाब ढूंढेंगे और हमारी मदद करेंगे परमेश्वर के दो सेवक जो हमारे पास यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं। मिस्टर श्रीकांत और पास्टर रोनाल्ड को हम welcome करना चाहते हैं। आ, मिस्टर श्रीकांत जो एक लेक्चरर हैं, आपका स्वागत है हमारे शो पे, और पास्टर रोनाल्ड आपका भी बहुत स्वागत है। तो जैसा कि मैंने कहा कि हम बात करेंगे आज बाइबल के बारे में, तो सबसे पहला सवाल मेरा आपसे है कि बाइबल आती कहाँ से है, उसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई?
बाइबल परमेश्वर का किताब है, परमेश्वर की ओर से मिलता है और पाप के बाद मनुष्यों का संपर्क परमेश्वर के साथ टूट गया।
हम्म।
इसके बावजूद भी परमेश्वर मनुष्यों के साथ संपर्क रखना चाह रहा है और चाहता था और चाहता भी है।
हम्म।
तो इसलिए परमेश्वर क्या करता है, अपने भक्त जनों को, विशेष जनों को चुनता है और उनके द्वारा, या हम लोग उन्हें प्रॉफिट कहते हैं अंग्रेजी में, या नबी कहते हैं, या भविष्यवक्ता कहते हैं, तो उनके द्वारा परमेश्वर जो है अपना वचन मनुष्य को देता है।
हाँ जी।
और किस प्रकार से देता है उसको हम लोग दो पदस्थलों के द्वारा हम लोग समझेंगे।
हम्म।
पहला पदस्थल मिलता है कि दूसरा पतरस एक का इक्कीस में यहाँ पर लिखा हुआ है कि परंतु कोई भी भविष्यवाणी मनुष्यों की इच्छा से कभी नहीं हुई, पर भक्तजन पवित्र आत्मा के द्वारा उभारे जाने पर परमेश्वर की ओर से बोलते थे। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि भक्तजन आ, वो लोग परमेश्वर से प्रेरणा पाए, पवित्र आत्मा के द्वारा प्रेरणा पाए और प्रेरणा प्राप्त करने के बाद वे क्या किए, परमेश्वर का वचन को लिखे। इसी बात को यहाँ पर दूसरा तिमोथी तीन का पंद्रह सोलह में कहता है कि संपूर्ण पवित्र शास्त्र, पूरी बाइबल, संपूर्ण पवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से क्या किया गया है, रचा गया और उपदेश समझाने के लिए, सुधारने के लिए और धर्म की शिक्षा के लिए लाभदायक है।
हम्म।
तो इसमें उद्धार का योजना, परमेश्वर की इच्छा, परमेश्वर की आज्ञा, जो कुछ भी परमेश्वर हम लोगों को कहना चाहता है इसमें दिया गया है। और इस प्रकार से परमेश्वर अलग-अलग नबियों को चुनते हुए, अपना आत्मा उनमें डालते हुए वे उभारे जाते हैं और लिख लिए, जमा किया गया एक जगह, और तब हम लोग पाते हैं मनुष्यों के लिए परमेश्वर का इच्छा, जिसे हम लोग पवित्र शास्त्र या होली बाइबल कहते हैं।
तो आपका कहने का मतलब है कि जब पाप हुआ उसके बाद डायरेक्ट कम्युनिकेशन परमेश्वर से कट गया और उसके बाद बाइबल ही एक ज़रिया था।
जी हाँ, पाप के बाद हम लोग परमेश्वर को जो है प्राकृतिक से जान सकते हैं, पर विशेष रूप से परमेश्वर का इच्छा को, परमेश्वर का मकसद को, परमेश्वर का नियमों को विशेष रूप से स्पेशली परमेश्वर लिखित द्वारा जो है हम लोगों को देना चाह रहा था और नबियों को इस्तेमाल किया और तब हम लोग इसको पाते
तो आपका कहने का मतलब है कि परमेश्वर की इच्छा भी इसमें लिखी गई है।
जरूर।
तो अगर हम कभी किसी विषय में परमेश्वर की इच्छा जाननी है तो बाइबल को हम खोल करके परमेश्वर की इच्छा जान सकते हैं।
यस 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 जरूर, हाँ हाँ,
आपने ये भी बताया कि बाइबल पूरी तरह से इंस्पायर्ड, जिसे हम कहते हैं, कुछ अंश नहीं, पूरी तरह।
yes, hundred percent the whole Bible, पूरा बाइबल जो है ये परमेश्वर के द्वारा प्रेरणा प्राप्त करते हुए लिखा गया। मनुष्यों का इच्छा से ये नहीं रचा गया। कोई सोचा कि मैं लिखूंगा और वो बाइबल बन जाएगा, ऐसा नहीं।
तो इंसान की सोच है ही नहीं इसमें, परमेश्वर की दे, देन है ये।
परमेश्वर का आत्मा मनुष्यों में डाला गया और वे प्रेरणा प्राप्त करते, मनुष्य अपने शब्दों में परमेश्वर का वचनों को जो उनको मिला वे अपने शब्दों में क्या करते हैं, लिख देते हैं।
हम्म
दस आज्ञा परमेश्वर खुद अपने मुंह के वचन के द्वारा दिया गया और उसे खुद अपने अंगुलियों से लिखा।
हम्म हाँ जी, हाँ जी।
पर बाकी हिस्सा का बाइबल परमेश्वर इस प्रकार से दिया कि उन्हें प्रेरणा दिया और प्रेरणा प्राप्त करके तब मनुष्य अपने शब्दों में उन विचारों को लिख कर कर आ, आ, हमें मिला है बाइबल।
हम्म हम्म। अच्छा, चलिए बेहतर समझ आया मेरे को। आ, मिस्टर श्रीकांत, मेरा सवाल आपसे है कि आप इनसे सहमत हैं?
हाँ, हंड्रेड परसेंट।
तो आप कोई वैज्ञानिक प्रूफ देंगे हमें, साइंटिफिक एविडेंस?
या एक्चुअली हम जब फिजिकल स्टेट ऑफ बाइबल देखेंगे, लॉट ऑफ साइंटिफिक एविडेंसेस हम देख सकते हैं।
हाँ जी। हम्म, देख सकते हैं।
One of the most sensational evidence is the Dead Sea Scrolls.
हाँ जी।
ये जो बहुत ऐसा कुछ स्क्रॉल्स है और uh, जो डेड सी के पास uh, पाए गए थे।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
सो, उस स्क्रॉल्स से हमको ये साइंटिफिक एविडेंस भी मिलता है कि Bible is the true word of God. It's a physical scientific evidences.
वाह, क्या बात है। आ, चलिए पास्टर रोनाल्ड, आपसे मेरा फिर से एक सवाल है कि बाइबल लिखी किसने?
आ, परमेश्वर एक व्यक्ति के द्वारा बाइबल नहीं दिया, परमेश्वर अलग-अलग लोगों को अलग-अलग समय में इस्तेमाल किया। और देखते हैं कि, अ, मोसेस वाज there, मूसा था, वो सबसे पहले व्यक्ति था जो लिखना शुरू किया।
हाँ जी।
और आखिरी व्यक्ति हम लोग देखते था, अ, जॉन द रेवलेटर, यूहन्ना, जो कि यीशु का चेला था, और वो प्रकाशित वाक्य किताब उसके द्वारा लिखा गया, जो जब वो बंदी, ए, बंदी बना करके वो पैटमोस टापू में उसे रखा गया और वहाँ पर, अ, परमेश्वर उसको दर्शन देता है और तब, अ, वो किताब लिखता है।
हाँ जी।
तो परमेश्वर अलग-अलग लोगों, कोई राजा था, कोई चरवाहा था, कोई, अ, डॉक्टर था, लूक जो किताब हम लोग गॉस्पेल पाते हैं, द बुक ऑफ एक्ट्स, प्रेरित का किताब, तो ये दोनों उसके द्वारा लिखा गया।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो परमेश्वर अलग-अलग लोगों को अलग-अलग समय में इस्तेमाल किया अपने वचन को क्या करने में, मनुष्यों तक पहुंचाने के लिए, अलग युग का समय में। तो इस प्रकार से जो है, अ, अलग लोग, अलग समय, अलग भाषा, ये सारा चीज़ों को हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर उसके इच्छा के अनुसार समय समय पर जैसे जैसे ज़रूरत पड़ा अपना इच्छा को अपना अगुवाई के द्वारा हम लोगों को अपना वचन देता गया और तब ये जमा किया गया। एज़रा था पुराना नियम में, वो जमा कर कर जो हिब्रू कैनन जो पुराना नियम है उसको जमा कर कर तब वो लिखा गया। और जो नए नियम के किताबें वे भी जो है जो जो पत्री पौलुस लिखा और जो गॉस्पेल्स है, रेवलेशन किताब है, वो भी एकदम जमा करके रखा गया। और तब ओल्ड टेस्टामेंट का कैनन, न्यू टेस्टामेंट का कैनन जमा हो गया और तब हम लोग के पास जो है, आ, जो है बाइबल, संपूर्ण बाइबल हम लोग को मिलता है।
आपने बहुत इंटरेस्टिंग, अ, बातें हमारे साथ शेयर की और भी बहुत कुछ जानना है आपसे, तो लेकिन अभी समय है एक छोटे से ब्रेक का। हम ब्रेक में जाएँगे लेकिन उसके बाद तुरंत वापस आएँगे। तो ऑडियंस, आप हमारे साथ बंधे रहिए। आपने इतनी सारी बातें जानी हैं तो और भी जानना चाहेंगे, तो इंतज़ार कीजिए हमारा, हम अभी आते हैं।
नमस्कार भाइयों और बहनों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। हम ब्रेक में जाने से पहले बाइबल के बारे में डिस्कस कर रहे थे, तो हमने बहुत कुछ जाना, लेकिन अभी भी बहुत कुछ जानना बाकी है। अच्छा, मेरा सवाल है आपसे मिस्टर श्रीकांत, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि बाइबल को कितने भागों में बांटा गया है?
अब बाइबल को दो भागों में बांटा गया है।
अच्छा,
एक को हम बोलते हैं ओल्ड टेस्टामेंट और दूसरे को हम बोलते हैं न्यू टेस्टामेंट।
हाँ जी,
तो Old Testament contains uh, almost uh, uh, 39 books and the New Testament contain around 27 uh, books.
okay. hmm. और जब ये बाइबल लिखी गई थी, आ, कौन सी भाषा में लिखी गई थी?
हम ओल्ड टेस्टामेंट देखते हैं, ओल्ड टेस्टामेंट हिब्रू लैंग्वेज में लिखा गया था और उसके बाद ओल्ड टेस्टामेंट में एक किताब है डैनियल करके, वो थोड़ा चैप्टर्स उसमें अरामिक में लिखा गया था और उसके बाद न्यू टेस्टामेंट जो है वो ग्रीक लैंग्वेज में लिखा गया था।
हम्म, हाँ जी, अच्छा अच्छा। तो आ, मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि जब इन भाषाओं में लिखा गया था तो आज अंग्रेज़ी बाइबल जो हमारे हाथ में है वो कहाँ से आती है?
या उसके बाद ग्रीक के बाद जो बहुत ट्रांसलेट किया गया था, लैटिन में आया था और उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में वो ट्रांसलेट भी हुआ था।
हाँ जी।
उसके बाद टिंडेल आए इंग्लिश वर्जन लेके, उसके बाद विक्लिफ आए और 1611 में जो एक राजा थे उसका नाम है किंग जेम्स करके, उसने इस बाइबल को पहले बार पेपर के ऊपर प्रिंट किया और उस समय से आज तक जो हम बाइबल पढ़ रहे हैं तो सब वो पेपर करके एज ए कंपाइल्ड बाइबल हम पढ़ रहे हैं।
हम्म। अच्छा, तो ये बात है। अच्छा, मेरा अगला सवाल पास्टर रोनाल्ड से है। आ, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि आ, परमेश्वर ने जो हमें ये वचन दिया है, इसके देने का उद्देश्य क्या है?
परमेश्वर का उद्देश्य ये वचन देने के लिए ये है, यीशु मसीह जब इस पृथ्वी में था और बहुत सारे लोग और शास्त्री लोग और फरीसी लोग यीशु मसीह से बात कर रहे थे और बातचीत के दौरान में यीशु उनको कहता है, तुम सोचते, तुम सोचते हो कि पवित्र शास्त्र में अनंत जीवन मिलता है, और ये बात सच है, सच है।
अच्छा, हम्म,
जॉन 5:39 वहां पर लिखा गया है, search ye the scriptures for in them you think you have eternal life. आप पवित्र शास्त्र को खोजते हो क्योंकि आप सोचते हैं कि इसमें अनंत जीवन मिलता है, और यीशु कहता है हाँ सचमुच इसमें क्या मिलता है, अनंत जीवन ही मिलता है। और इसके साथ साथ हम लोग ये भी देखते हैं कि ये भजन संहिता में डेविड लिखता है कि तेरा वचन मेरा मार्ग के लिए एक मेरा, मेरा मार्ग के लिए thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. इस तरह से, इस प्रकार से परमेश्वर का वचन जो है हम लोग का रास्ता के लिए उजाला, ज्योति, मार्ग, इस प्रकार से जो है एक मार्गदर्शक है।
हाँ जी।
तो हम लोग, अ, जानते हैं कि पवित्र शास्त्र हम लोग के लिए लाभदायक है अनंत जीवन पाने के लिए। और उसके साथ साथ हम लोग ये भी देखते हैं कि बाइबल में हम लोग यीशु मसीह के बारे में पाते हैं। यीशु मसीह जब जी उठा और तीन, और जी उठने के बाद दो व्यक्ति इमाउस रास्ता से, यरूशलेम से इमाउस रास्ता अपना गांव जा रहे थे और गांव जाते समय यीशु मसीह उनका बीच में उपस्थित हुआ। वो अपने आप को नहीं बोला कि मैं यीशु मसीह हूँ और वे लोग नहीं पहचाने और पूछा क्या के बारे में आप लोग चर्चा कर रहे हैं, कुछ आप ही एक शख्स है जो नहीं जानते हैं। और उसके बाद, अ, यीशु उन लोगों को पवित्र शास्त्र से, मूसा से लेकर के सारे नबियों को एक एक समझाते हुए ये बताया कि यीशु को आना था, दुख उठाना था और तब क्रूस काट में मर करके तीसरा दिन जी उठना था, उनको समझाया। तो हम लोग देखते हैं कि ये सारे अच्छे अच्छे कारण हैं जिसके चलते हम लोग बाइबल क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं और हम लोग का जीवन के लिए लाभदायक हो सकता है।
तो हमने देखा कि यीशु ने कितनी प्राथमिकता दी परमेश्वर के वचन को। तो आ, आपने अभी कहा कि जो भी इसे पढ़ेगा वो इटर्नल लाइफ जो हम कहते हैं उसे मिलेगी।
जी हाँ,
तो ये कोई वर्ड्स है जो आपने
हाँ जरूर जरूर आ, जरूर।
आप पढ़ के सुनाएँगे हमें?
जॉन फाइव वर्स थर्टी नाइन मैं इसको पढ़ के सुनाऊँगा, आप लोग को बहुत अच्छा लगेगा।
हाँ जी। हाँ जी।
और इसका साथ साथ मैं ये भी बतलाना चाहता हूँ, यहाँ पर लिखा हुआ है जॉन चैप्टर फाइव वर्स थर्टी नाइन, तुम पवित्र शास्त्र में ढूंढते हो क्योंकि समझते हो कि उसमें अनंत जीवन तुम्हें मिलता है और ये वही है जो मेरी गवाही देता है। तो इसमें हम लोग परमेश्वर के बारे में, अनंत जीवन के बारे में जान सकते हैं। ये इतना महत्वपूर्ण है कि हम लोग जो है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं शैतान से लड़ने के लिए। और यीशु भी जब शैतान का सामना किया और तब यीशु भी वचन में लिखा है बोल करके जो है शैतान का सामना करते हुए परीक्षाओं को वो क्या कर दिया, सफल हुआ, परीक्षाओं से सफलता प्राप्त किया।
हाँ जी।
तो इस प्रकार से इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो
जरूर पूछिए।
नहीं, तो आपके कहने का मतलब है हम भी इसको यूज़ करके, इस्तेमाल करके शैतान को हरा सकते हैं।
जरूर। आ, भजन संहिता 119 में कहता है कि आ, मैंने तेरा वचन को अपने हृदय में रख छोड़ा हूँ ताकि मैं तेरे विरुद्ध पाप ना करूँ।
ना करना।
तो इस प्रकार से हम लोग ये जान सकते हैं और हम लोग ये हौसला ले सकते हैं कि हम लोग जो है मजबूत हो सकते हैं अपने आत्मिक जिंदगी में और तब हम लोग शैतान का सामना कर सकते हैं। यहाँ लिखा है भजन संहिता 119 का 11 जो मैं कह रहा था, मैंने तेरा वचन को अपने हृदय में रख छोड़ा हूँ कि तेरे विरुद्ध पाप ना करो। Psalms 119 verse 11।
तो इसका मतलब ये वचन जो है हमें स्वच्छ भी करता है, सैंक्टिफाई जो कहते हैं हमें।
यस, जी हाँ, जी हाँ।
बहुत अच्छी बात है ये, बहुत अच्छा लगा। आप कुछ हमें ओल्ड टेस्टामेंट के बारे में बताइए। मूस, मोसेस ने, मूसा हमें हम जो कहते हैं, उन्होंने कितनी किताबें लिखी और कौन-कौन सी किताबें लिखी?
आ, मूसा पहले व्यक्ति है जो आ, लिखना आरंभ किया। इससे पहले आदाम से लेकर के मूसा तक में परमेश्वर का वचनों का बारे में, आज्ञाओं का बारे में, परमेश्वर का इच्छा का बारे में, पाप का उत्पत्ति का बारे में, वंशावली, ये सब जो है मुंह जबानी एक पीढ़ी से दूसरा पीढ़ी तक लोग बताते गए। पर परमेश्वर क्या इस्तेमाल करता है मूसा को, और मूसा के द्वारा लिखना शुरू हुआ। That is around 1500 BC।
ओह।
और तब वो परमेश्वर उसको इस्तेमाल करता है और इजरायलियों को जो अभी मिस्र देश में है उनको ले करके कनान देश पहुंचाता है और रास्ता में उनको इस्तेमाल करता है और परमेश्वर उसको आज्ञा देता है क्या क्या नियम है। तो पांच किताबें लिखे गए थे। पहले पांच किताबें ये जो है इसको हम लोग पेंटेट्यूक कहते हैं। में उत्पत्ति, निर्गमन, लय व्यवस्था और गिनती और व्यवस्था विवरण है। और तो ये पांच किताबें हैं जिसमें सारा व्यवस्था दिया गया है।
अच्छा पास्टर रोनल्ड, बहुत अच्छा लगा आपसे ये बात करके। जो इन्फॉर्मेशन आपने अभी शेयर की है बहुत ही लाभदायक है, लेकिन अभी हमें फिर से एक ब्रेक के लिए जाना पड़ेगा और अ, हमारे साथ आप यहीं रहेंगे क्योंकि और भी सवालों का जवाब देना है। और हम ऑडियंस से विनती करते हैं कि वो वापस आएँ, हमें देखें, हमें सुनें, क्योंकि बाइबल में अभी बहुत कुछ जानना बाकी है। भाई और बहनों, एक बार स्वागत है फिर से आपका। ब्रेक में जाने से पहले हमने मिस्टर रोनल्ड से बात की और उन्होंने हमें बाइबल की ओल्ड टेस्टामेंट के बारे में बताया। मोसेस ने जो किताब लिखी ओल्ड टेस्टामेंट के बारे में बहुत इन्फॉर्मेशन दी। अब मैं आपसे पूछती हूँ श्रीकांत, आपको कौन सी किताब अच्छी लगती है बाइबल में?
अब मुझे तो बुक ऑफ जेनेसिस।
क्या खास बात है इस बुक की?
हाँ, उसमें मैं एक एक ऐसा भगवान को देख रहा हूँ या ईश्वर को देख रहा हूँ। बहुत नाम दिए हैं ईश्वर को। उसकी जो पावर है, जो उत्पत्ति के बारे में उसने इतने अच्छे से मोसेस ने लिखा है, एक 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 उत्पत्ति, एक एक दिन, और अब आज तक सात दिन जो है वो सात दिन में जो क्या क्या बने, क्या क्या अद्भुत फील्ड ऑफ साइंस जो ब- खुदा ने अ, क्या करें I mean
हाँ जी, हाँ जी, हाँ,
बनाया।
क्रिएटेड बनाया वो जेनेसिस में अगर हम first second and third chapter of Genesis को अच्छा से समझ ले तो हमारा फेथ इतना बढ़ेगा और the perspective of studying the Bible will also be very clear because वो जो जेनेसिस है वो सब का ओरिजिन है।
हम्म।
It is origin of everything of the field of science, of the field of uh, faith also. So the origins are starting from Genesis. So वो बहुत स्पेशल किताब है मेरे लिए।
अच्छा अच्छा, मैं एक बात पूछना चाहूँगी जो आ, आप कि मैं हाव भाव देख रही थी जब आपने जेनेसिस के बारे में बोला, तो ये सब पढ़ के प्रभु से, परमेश्वर से एक बार फिर से प्रेम हो जाता है हमें कि कि कितना वो हमसे प्यार करते हैं, कितना उन्होंने आ, अपना विचार लगाया हमें बनाने के लिए।
और सही बात है।
तो अब आपके लिए मेरा सवाल, आप आपकी फेवरेट किताब कौन सी है?
मेरा फेवरेट मनपसंद किताब है भजन संहिता।
अच्छा,
भजन संहिता पढ़ने से हम लोग अपने आप को परमेश्वर के साथ और अपने अनुभव को दुख के समय में, सुख के समय में, खुशी के समय में, कोई भी समय में भजन संहिता को खोल करके हम लोग पढ़ करके हम लोग अपने आप को उसके साथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं।
मैं आपसे पूछूँगी ये भजन संहिता लिखी किसने?
अच्छा, भजन संहिता it's a collection of hymns और ये दाऊद के द्वारा लिखा गया और बहुत सारे आ, थे जो कि उसको जमा कर कर, David is the main person, पर जमा कर कर ये जो है जमा किया गया। So this is the book of Psalms. ये दो भाग में बांटा गया, एक है स्तुति या, या एक है प्रार्थना। स्तुति का, स्तुति के लिए जब कुछ अच्छा चीज़ होता है तो परमेश्वर का स्तुति करते हैं, कहते हैं यहोवा, यहोवा का स्तुति करते हैं और उसका कारण भी देते हैं। और जब दुख में पड़ते हैं, जब मृत्यु का सामने आता है, जब घबरा जाते हैं, अलग-अलग प्रकार के भजन हैं जिसके द्वारा प्रार्थना विनती के साथ हम लोग जब उसको पढ़ते हैं, जब मैं इसको पढ़ता हूँ, मैं ऐसा महसूस करता हूँ कि मेरे लिए लिखा गया और मेरे इमोशंस, मेरे विचारों को अब मैं यह प्रार्थना के द्वारा परमेश्वर को प्रस्तुत करता हूँ। और हर एक इस प्रकार का भजन ऐसा अंत होता है जहाँ पर दिखाता है कि परमेश्वर पर हम भरोसा रख सकते हैं और वो मेरा सुनता है और मेरा सहायता करता है। सो भजन संहिता, the book of Psalms is my favourite book, और इसमें भजन है और इसमें स्तुति और प्रार्थना है। सो it comforts मी, मुझे संतावना देता है, मेरा मार्गदर्शक है और uh, मैं इसको स्तुति और महिमा के लिए भी मैं इस्तेमाल करता हूँ।
वाह, बहुत अच्छी बात है। हम जब भी दुखी होते हैं या हमें इनकरेजमेंट चाहिए तो हम साम्स जो भजन भजन संहिता है वो पढ़ते हैं। जोब मेरा बहुत फेवरेट कैरेक्टर है पूरे बाइबल में। मैं जानना चाहती हूँ भजन संहिता में क्या उसका भी कोई एडेड है पोर्शंस, क्या उन्होंने कुछ लिखा है?
जोब जोब के पुस्तक भी मोसेस से ही लिखा गया था।
जो अच्छा।
जोब ऐसा पुस्तक है फेथ के बारे में बहुत कुछ बोलता है और ऑल्सो साइंटिफिक वर्ल्ड के बारे में वो, वो जो जो बहुत कुछ बो, बोला गया है।
हम्म। हाँ जी, वो हम आगे के एपिसोड में जानेंगे उसके बारे में।
हाँ सही बात है हाँ ठीक है।
हाँ।
सो जोब की जो फेथ है वो पूरा एलेबरेटली उस किताब में लिखा गया है।
हम्म। हम्म।
तो वंडरफुल टॉपिक।
अच्छा।
जोब के बारे में मैं ये कहना चाहता हूँ कि अय्यूब का किताब लिटररी इट्स पोइट्री, जिस प्रकार से भजन संहिता इज़ पोइट्री, ये इब्रानी लोगों का कविता लिखने का बहुत अच्छा तरीका है।
ओह। हम्म, हम्म, हम्म।
तो और ये इट्स सो बाइबल में प्रोस भी है और पोइट्री भी है, कविता भी है और कहानियों के द्वारा जो नॉर्मल लिखा रहता है वो भी है।
हाँ जी। हाँ जी।
So Job is also poetry और भजन संहिता में भी कविता है और इतना सुंदर रीति से वहाँ पर भी अपने दोस्तों के साथ बातचीत करता है और परमेश्वर के साथ, और सवाल जवाब होता है और उसका भरोसा भी अंत में परमेश्वर के साथ रहता है। So you we see parallels between book of Psalms as well as in the book of Job. इसमें बहुत सारे तुलना किया गया है। मैं एक पदस्थल पढ़ना चाहता हूँ जो मेरा बहुत फेवरेट है, साम चैप्टर वन। यहाँ पर कहता है कि मनुष्यों का बारे में और हम लोग का जीवन का बारे में कि हम लोग क्या कर सकते हैं और कैसे हम लोग परमेश्वर पर भरोसा रख सकते हैं। भजन संहिता एक का एक से चार, यहाँ पर मैं यहाँ पर कहता है क्या ही धन्य है वो पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता है और ना पापियों के मार्ग में खड़ा रहता है और ना ठट्टा करने वालों के मंडली में बैठता है। ना चलता है, ना खड़ा होता है, ना बैठता है। तो हम लोग का जीवन के लिए तीनों मार्ग में चलने, बैठने, फिरने में सलाह।
तो आज हमने ये जाना बाइबल एक विश्वसनीय किताब है, वो ऐतिहासिक तौर से और साइंटिफिक तौर से भी। बहुत बहुत शुक्रिया पास्टर रोनल्ड। मैं आपसे विनती करती हूँ कि आप हमारे लिए प्रार्थना करें।
महान दयालु परमेश्वर पिता, धन्यवाद देते हैं तेरा वचन के लिए। हमें इसे पढ़े, तेरे इच्छा को जाने और तेरे अनुसार चल सके। दर्शकों के साथ भी हो, इस नाम से मांगते हैं, सुनो और ग्रहण।
आमीन। बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ होने के लिए, हमारे सवालों के जवाब देने के लिए। और हम आपसे जो दर्शक देख रहे हैं आपको धन्यवाद कहते हैं और हम आपसे फिर मिलेंगे। नमस्ते।